दलसागर के फुटओवर ब्रिज निर्माण पर लगा स्टे, कोर्ट ने जताई नाराजगी। अधिवक्ता नवेंदु मिश्रा की याचिका पर सुनवाई। बीते 8 जनवरी 2024 को मध्य प्रदेश के सिवनी जिला मुख्यालय स्थित दलसागर तालाब में हो रहे निर्माण कार्यों के विरुद्ध अधिवक्ता नवेदु मिश्र द्वारा लगाई गई याचिका में स्टे पर राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के द्वारा सुनवाई की गई। इसके पूर्व दलसागर तालाब पर बन रहे फुट ओवर ब्रिज पर पिछली 20 अक्टूबर 2023 को सुनवाई की गई थी, जिसमें कलेक्टर सिवनी के प्रतिनिधियों एवं मध्य प्रदेश पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के प्रतिनिधियों की एक समिति बनाई गई थी। समिति की रिपोर्ट में नवेदु मिश्रा द्वारा लगाई गई आपत्ति के लगभग सभी बिंदुओं को माना गया, जिस पर माननीय न्यायालय द्वारा सख्त रुख अपनाते हुए सरकारी विभागों पर काफी नाराजगी जाहिर की गई। सरकारी वकील को सख्त लहजे में सभी आर्द्र भूमि अधिनियम के नियम चार के प्रावधान पकड़ सुनाए गए और कहा गया कि जब आर्द्र भूमि में एक ईंट भी नहीं जोड़ी जा सकती, वहां आप पिलर कैसे खड़े कर रहे हैं। आर्द्र भूमि से जुड़ी किसी भी राज्य अथॉरिटी या राष्ट्रीय अथॉरिटी से आपके द्वारा अनुमति नहीं ली गई। जिन विभागों पर कानून लागू करने का भार है वही कानून तोड़ रहे हैं। अभी तक नालों एवं नालियों का पानी स्थानीय बुधवारी तालाब, दलसागर एवं वेंगोगा नदी में छोड़ा जाता है। ज्ञात हो कि सिवनी वासी भीमगढ़ का जल पीते हैं, जिसमें शहर के सभी नाले और नालियों का पानी बिना शोधित किए जा रहा है। इसके परिणाम कैंसर, किडनी फेलर जैसे अनेक रोगों के रूप में हो सकते हैं। साथ ही तालाबों से भूमिगत जल भी भरता है। बुधवारी तालाब, मठ तालाब, मोती नाला में भी नाले का पानी निरंतर डाला जा रहा है। इस मामले में भी त्वरित प्रभाव से अशोधित पानी को किसी भी आर्द्र भूमि में न छोड़े जाने के स्पष्ट निर्देश दिए गए। राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के पिछले निर्णय में कोर्ट द्वारा बनाई गई समिति को वस्तु स्थिति एवं कार्यवाही करने के निर्देश दिए गए थे, जिसकी रिपोर्ट छह सप्ताह में जमा की जानी थी। कमेटी द्वारा दलसागर में हो रहे निर्माण कार्यों की जानकारी कोर्ट को गई। साथ ही दलसागर में नगर पालिका द्वारा छोड़े जा रहे नाले पर कार्यवाही करते हुए मध्य प्रदेश पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड द्वारा चार करोड़ अस्सी लाख का मुआवजा अधिरोपित किया गया और नगर पालिका सिवनी से जवाब मांगा गया है। इसके साथ ही शहर में नालों एवं नालियों के पानी के शोधन हेतु संयंत्र लगाने के लिए निर्देशित किया गया है। इसके साथ ही नगर पालिका सिवनी पर जल प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम की धारा 24, 25, 43 और 44 के अंतर्गत आपराधिक मुकदमा दायर किया गया है। राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के माननीय न्यायाधीश द्वारा मुख्य सचिव नगरीय प्रशासन विभाग मध्य प्रदेश सरकार, जिला दंडाधिकारी, कलेक्टर सिवनी, कमिश्नर, नगर पालिका परिषद सिवनी को भी आदेश की कॉपी भेजते हुए आगामी सुनवाई के पूर्व इस मामले में आवश्यक कार्यवाही आर्द्र भूमि नियम के अनुसार कर रिपोर्ट जमा करने हेतु आदेशित किया गया है। इस मामले में सिवनी के दलसागर तालाब फुट ओवर ब्रिज निर्माण को रोकने की याचिका हेतु अधिवक्ता नवेंदु मिश्रा, अधिवक्ता अर्पित देशमुख, अधिवक्ता वर्षा ठाकरे राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के न्यायालय में उपस्थित हुए।